हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आज हम एससीईआरटी की तरफ से दी जाने वाली रीडिंग अभियान हिंदी की कार्यपत्रक संख्या नौ हल करेंगे, जो कि 27 जनवरी 2022 की है। बच्चों, ये वर्कशीट क्लास वन के स्टूडेंट्स के लिए है, कक्षा एक के छात्र छात्राओं के लिए है। आज की वर्कशीट की विषय थीम है प्यारे फूल। तो चलिए वर्कशीट हल करते हैं। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। बच्चों, आपने अपने आसपास बगीचे में तथा पार्क में विभिन्न प्रकार के फूल देखे होंगे। आइए आज हम सब मिलकर उन्हीं फूलों पर एक गीत गाते हैं। तो बच्चों, यहाँ पर कहा गया है कि आपने अपने आसपास बगीचे में तथा पार्क में विभिन्न प्रकार के फूल देखे होंगे। आइए आज हम सब मिलकर उन्हीं फूलों पर एक गीत गाते हैं। तो बच्चों, यहाँ पर फूलों के ऊपर एक गीत दिया गया है, चलिए इसे गाते हैं। कितने कोमल, कितने सुंदर, कितने प्यारे प्यारे फूल, गुलाब कमल गेंदा चमेली, रंग बिरंगे प्यारे फूल, अपनी मीठी सुगंध फैलाकर बगिया को महकाते फूल, गर्मी सर्दी बारिश सहकर दुख में सदा मुस्काते फूल, प्रकृति का वरदान है फूल, जन जन को पास बुलाते हैं फूल, मुस्कान बिखराकर अपनी धरा को स्वर्ग बनाते फूल, मन को आनंद देकर जीवन में खुशियाँ लाते फूल, सदा रहो हंसते मुस्कुराते, यही जीवन का पाठ पढ़ाते फूल। तो बच्चों, कितना प्यारा गीत लिखा है फूलों के ऊपर कि कितने कोमल, कितने सुंदर, कितने प्यारे प्यारे फूल, गुलाब कमल गेंदा चमेली, रंग बिरंगे प्यारे फूल, अपनी मीठी सुगंध फैलाकर बगिया को महकाते फूल, गर्मी सर्दी बारिश सहकर दुख में सदा मुस्काते फूल, प्रकृति का वरदान है फूल, जन जन को पास बुलाते हैं फूल, फूल मुस्कान बिखरा कर अपनी धरा को स्वर्ग बनाते फूल, मन को आनंद देकर जीवन में खुशियाँ लाते फूल, सदा रहो हंसते मुस्कुराते, यही जीवन का पाठ पढ़ाते फूल। चलिए अब हमने इस गीत को पढ़ लिया है, आगे बढ़ते हैं। अब अब यहाँ पर प्रश्न दिए गए हैं। पहला प्रश्न, विभिन्न फूलों के चित्र अपनी कॉपी में चिपकाइए या बनाइए और उनके नाम लिखिए। तो बच्चों, यहाँ पर आपको विभिन्न फूलों के चित्र अपनी कॉपी में चिपका कर या बनाने हैं या चिपकाने हैं और उनके नाम लिखने हैं। तो आपकी सुविधा के लिए मैंने यहाँ पर कुछ फूलों के चित्र लगा दिए हैं और उनके नाम लिखे हैं, जैसे गुलाब, गेंदा, कमल, गुड़हल, सूरजमुखी, चमेली। तो मैंने इन सभी फूलों के चित्र यहाँ लगा दिए हैं और इनके नाम भी लिख दिए हैं।
चलिए अगला प्रश्न करते हैं। प्रश्न दो, फूलों को हम कैसे सुरक्षित रख सकते हैं? अपने अध्यापक अध्यापिका को बोलकर बताइए। तो बच्चों, यहाँ पर आपको बोलकर बताना है कि हम फूलों को कैसे सुरक्षित रख सकते हैं। तो इसका उत्तर लिखेंगे, हमें फूलों को तोड़ना नहीं चाहिए, इस तरह हम फूलों को सुरक्षित रख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आओ बातचीत करें। प्यारे बच्चों, साथ दिए गए चित्र को ध्यान से देखिए। आपको क्या लगता है कि चित्र में दिख रहे बच्चे एक दूसरे से क्या बातें कर रहे होंगे? अनुमान लगाकर उनके संवाद बातचीत को ऊंची आवाज़ में बोलिए और अपने अध्यापक अध्यापिका को बताइए। तो बच्चों, आप चित्र में देख सकते हैं, एक ये बच्चा दिखाया गया है और दूसरा ये बच्चा दिखाया गया है। अब आपको ये बताना है कि चित्र में दिए गए ये बच्चे आपस में क्या बातें कर रहे होंगे। तो बच्चों, पहला बालक जो ये वाला बच्चा है, आप देख रहे हैं इसके हाथ में सेब है, तो ये कह रहा होगा, वाह कितना लाल सेब है। और उसके बराबर में जो लड़की बैठी है वो सेब को देखकर कह रही होगी, मुझे ये सेब दे दो प्लीज़। तो वो उससे सेब मांग रही होगी। तो आप इसी प्रकार इन चित्रों को देखकर अपने हिसाब से संवाद लिख सकते हैं। तो बच्चों, ये वर्कशीट यहाँ कंप्लीट होती है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अन्य विषयों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए हमारा channel knowledge kingdom. Thank you.